zerodha coin app में जो आपका म्यूचुअल फंड है उसका SIP automatic bank account से कटे वो पैसा, तो उसके लिए अब जो है कॉइन में जो है आपका अपडेट आ गया है। अब आप ऑटोमेटिक अपने बैंक अकाउंट से पैसा कटवा सकते हो। पहले वो मैनुअली पे करना पड़ता था, अब ऑटोमेटिक पैसा कटवा सकते हो। उसके लिए आपको मैंडेट क्रिएट करना पड़ता है, जिसको हम लोग e mandate भी कहते हैं। तो मैंडेट कैसे क्रिएट करना है वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। बहुत ध्यान से ये वीडियो देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी अभी तुरंत यह स्टार्ट हुआ है, इसलिए अभी आपको कोई नहीं बताएगा, केवल हम बताएंगे, ठीक है। और zerodha coin से म्यूचुअल फंड खरीदना है तो Demat account बनाना पड़ेगा। उसके लिए लिंक भी दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। चलिए आपको हम मैंडेट कैसे क्रिएट करना है, कैसे सेटअप करना है वो बताते हैं। सबसे पहले अपना जो कॉइन ऐप है इसको ओपन करें। कॉइन ऐप आपका ओपन हो गया है। और सबसे नीचे में देखिए यहाँ पर अकाउंट लिखा हुआ है, अकाउंट के ऊपर में क्लिक करना है। अकाउंट को क्लिक करने के बाद देखिए ऊपर में यहाँ लिखा हुआ है पेमेंट। पेमेंट के ऊपर में आपको क्लिक करना है। पेमेंट को क्लिक करते हैं। पेमेंट को क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ है आपका मैंडेट। मैंडेट को यहाँ पर हम लोग क्लिक करते हैं। मैंडेट को ठीक क्लिक करना है। जो भी मैंडेट आप बनाते हो वो यहीं पर आपको दिखता है। अगर आपको नया मैंडेट बनाना है तो देखिए नीचे में न्यू मैंडेट का ऑप्शन आ रहा है। न्यू मैंडेट को नया मैंडेट बनाने के लिए क्लिक करना होगा। हम लोग यहाँ पर न्यू मैंडेट बना रहे हैं तो न्यू मैंडेट को क्लिक करते हैं। अब देखिए यहाँ पर ज़ीरोधा में Demat account बनाते समय जो भी बैंक अकाउंट आप देते हो वो अकाउंट यहाँ रहता है, वो सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है और उसके बाद कंटिन्यू बटन है, कंटिन्यू को क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है आईसीसीएल के तरफ से जो है एक आपको बॉक्स दिखाई देगा। यहाँ पर आप अपने डेबिट कार्ड या फिर अपने नेट banking के माध्यम से अपना मैंडेट को क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेना है और यहाँ पर सबमिट जैसे ही करोगे आपका मैंडेट जो है क्रिएट हो जाता है, समझे। मैंडेट आपका क्रिएट हो जाएगा और इस तरह से आपको एक मैसेज आ जाएगा। आप इस मैसेज को पढ़ कर यहाँ से जो है ना इसको क्लोज कर सकते हैं। आप देखोगे कि आपके मैंडेट के अंदर में एक मैंडेट इस तरह से प्रोसेसिंग लिख के आ जाएगा। ये प्रोसेसिंग हो रहा है, आप देखो यहाँ पर प्रोसेसिंग, ये प्रोसेस्ड होने में जो है ना तीन दिन का इसमें समय लगता है। ये समय आपको देना होगा इसमें।
उसके बाद जो मैंडेट आपने क्रिएट ही किया है उसको प्रोसेस्ड होने का इंतज़ार कीजिए, तीन चार दिन वेट कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर इन्वेस्टमेंट में आइएगा, जो भी आपका पहले से एग्जिस्टिंग जो आपका एसआईपी है उसको आप ऑटोमेटिक में कन्वर्ट कर सकते हो। तो इन्वेस्टमेंट को आपको क्लिक करना होगा, इन्वेस्टमेंट को क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद जैसे कि यहाँ पर एक यहाँ पर जैसे कि S B I focus equity का मान लीजिए, ये ये आपका एक एस I P है, तो इसको मॉडिफाई करना चाहते हो आप, उसको ऑटोमेटिक में बदलना चाहते हो, तो आपको इसके ऊपर में ये एस I P है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो एस I P के अंदर में हम लोग हैं। तो इसके ऊपर में आपको सबसे पहले क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ देखिए मॉडिफाई में जाना है। इसमें तो अभी मैनुअली हो रहा था पेमेंट, लेकिन मॉडिफाई करना है आपको, मॉडिफाई को क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, मैंडेट। तो यहाँ क्या लिखा हुआ है, पे यूजिंग पेमेंट गेटवे। तो अभी तक तो आप पेमेंट गेटवे के माध्यम से manually payment कर रहे थे, लेकिन मैंडेट आ गया है तो आप क्या करोगे, ये एरो जो है, ये एरो है, इस ये देखिए ये वाला जो एरो है ना, इसके ऊपर में क्लिक करना है आपको। और यहाँ पर जो मैंडेट आपने बनाया था जो कि अभी प्रोसेसिंग है, वो मैंडेट को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करके उसको यहाँ पर देखिए नीचे में मॉडिफाई है, मॉडिफाई कर देना है। तो इससे क्या होगा कि आपके डायरेक्ट जो है बैंक से हर महीने में पैसा कटना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आपने मंथली चूज किया हुआ है। आप चाहो तो वीकली भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है। तो इस तरह से आप अपना जो manually payment है उसको आप जो है ना automatic payment में कन्वर्ट कर सकते हो मैंडेट के माध्यम से।
अब हमको इतना बताइएगा कि जो मैंने पूरा प्रोसेस बताया उसमें कहीं कुछ समझ में नहीं आया है तो कमेंट करके बताइएगा, हम उसका बिल्कुल जवाब देंगे वीडियो के माध्यम से। और अगर म्यूचुअल फंड ख़रीदना है, बेचना है zerodha Coin की ऐप के मदद से, तो आपको Demat account खोलना होगा ज़ीरोधा में। उसके लिए अपना रेफरल लिंक दिए हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप उसको फॉलो करते हुए ही अपना अकाउंट खोल सकते हो, Demat account, ठीक है। तो यही है आपका जो मैंने बता दिया है समस्या का जो सोल्यूशन है, ऑटोमेटिक कैसे करना है, मैंडेट कैसे करना है। और जब नया भी बनाइएगा एसआईपी तो उसमें वही ऑप्शन को चूज करना है जो आपने मैंडेट क्रिएट किया हुआ है, चाहे वो पहले से आप बनाए हो चाहे बाद में बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है, यही तरीका फॉलो करना है, ठीक है। जय हिंद।